जैसलमेर के विसुविख्यात सोनार फोर्ट के पास एक बड़ी घटना होते होते टल गई बुदवार को किले की दिवार से महस 20 फीट की दूरी पर एक जिन्दा बम मिलने से दहशत फैल गई शिव रोड पर बम मिलने की सूचना मिलने पर शहर कोतवाल सवाई सिंग टीम के साथ मोके पर पहुँचे और एहतियातन दुकानों को बंद कराकर सड़क पर बैरिकेडिंग की गई परसाशन ने भारती सेना और वायू सेना के बम निरोधक दस्ते को इसकी सूचना दी भारती सेना और वायू सेना के अधिकारी बम की सूचना मिलने पर मोके पर पहुँचे बम की जांच की गई जिसके बाद विशेशग्यों ने बताया कि ये बम पुराना विंटेज मॉल्टार बम है जिसके फटने से 50 मीटर की परीदी में काफी नुकसान हो सकता था चस्मदीदों से मिली जानकारी के मताबिक जैसलमेर शहर में देवचंदेश और महादेव मंदिर से मैच 20 मीटर की दूरी पर कुछ दुकानदारों ने इस बम को देखा था लेकिन इसे गंभीरता से नहीं लिया लेकिन जब पुलिस मौके पर पहुँची तो बम मिलने की पुस्टी की और वहां मुझूद लोगों के खोश उडगे रोकेट लांचर बम की तरह दिखने वाले इस भारी चीज में अगर विस फोट होता तो काफी बड़ा नुकसान हो सकता था को बताया विजब यह एस अजब पोटो फांचर लेकर बताया उन्होंने वह देखा आता है वह देख रहा है और डर क्या लगा रहा है रहा हम दो पसीना पसीना हो गया है अभी भी दर रहे हैं अभी दुकान पूरा खुला पड़ा है हमारा माल आल ऐसे पड़ा है पहली नजर में देखने से पता चलता है कि कच्रा बीनने वाले या कबाडियों ने ये बम कहीं से उठाया होगा और जब उन्हें इसे बम होने का अंदेसा लगा तो उन्हें इसे तुरंद फेक दिया होगा हलनकि ये बम रिहाशी इलाके में World Heritage Society के बाहर बेहत करीबी जगहें पर मिला है इससे इस बम को लेकर और भी सवाल उठने लाज़मी है पुलिस परताल जारी है कि आखिर ये बम यहां तक पहुँचा कैसे रास्तान तक के लिए जैसल मेर से विमल भाटिया की रिपूर्ट कि अवे बम झाल जाज़ झाल